स्वागत है आपका U-education 24×7 YouTube channels में। आज हम लोग शकों के बारे में पढ़ने जा रहे हैं और शकों के इतिहास, शकों का विस्तार और शकों के बारे में सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो होते हैं वे आज हम लोग इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और आपका आज का सफ़र जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, क्योंकि इससे बहुत सारे प्रश्न जो होते हैं एग्जाम में डायरेक्ट आ जाते हैं। तो हम पढ़ेंगे आज शकों के बारे में, शक राजवंश के बारे में। शकों को अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है। जैसे भारतीय इतिहास में शकों को शक कहा जाता है और यूनानी इतिहास में इसे सीथियन नाम से पुकारा जाता है। इसीलिए shak ya sithiyan rajvansh जो होता है एक ही होता है, जबकि चाइना में इसे कुछ और ही नाम से पुकारा जाता है। इस प्रकार हमें पिछले क्लास तक हमने ईरान, ईरान आक्रमण, ईरानी राजवंश के बारे में, ईरान के हखमनी राजवंश की बात कर ली थी और यह जो था पूर्व मौर्य काल की घटना थी। उसके बाद मौर्योत्तर काल की घटना जो थी वो बैक्ट्रियाई शासक से हिंद यूनानी से स्टार्ट होता था, जिसे ग्रीक भी कहा जाता है, यवन या बैक्ट्रियाई कहा जाता है। और बैक्ट्रियाई कहाँ पड़ता है तो अफगानिस्तान के वाले एरिया में यहाँ पे पड़ता है। ये मैप को देखें तो यहाँ से ये होता था। इस प्रकार ये जो होता है ये यहाँ से ये सारे जो होते हैं भारत में आते हैं। बैक्ट्रियाई शासकों को शकों ने पराजित किया और उसके बाद शक जो है वे भारत में आते हैं। यूनानियों के बाद भारत में शक आते हैं और उसके बाद शक राजवंशों का इतिहास जो होता है वह भारत के पश्चिमोत्तर हिस्सों में शुरू हो जाता है। तो आज हम लोग इसी की बात करेंगे। सबसे पहले यह बात कर ली जाए कि शक जो है वे भारत में कैसे आए, तो मैं आपको बता दूं कि मध्य एशिया में बहुत सारी जनजातियां निवास करती थी जो लड़ाकू थी, खूंखार जनजातियां थी। चीन में हमने हुन जाति के बारे में सुना होगा। हुन जनजाति जो थी वह यूसी या यूची नामक जनजातियों को खदेड़ देती है और यूची जनजाति जो है वे शकों को खदेड़ती है और शक जो होते हैं वे बैक्ट्रियाइयों को खदेड़ते हैं और बैक्ट्रियाई शासक जो होते हैं उसके बाद भारत पर आक्रमण करते हैं। और हमने यूनानी और बैक्ट्रियाई शासक के बारे में, बारे में हम लोगों ने अध्ययन कर लिया है पिछले क्लास तक। अब क्या होता है कि शक जो होते हैं वे बैक्ट्रियाई शासक को, जिनका शासन कमजोर हो रहा था, उस पर अधिकार कर लेते हैं और बैक्ट्रियाई शासकों को पूरी तरह से कुचल दिया जाता है। तो हम देखेंगे कि यूनानियों के बाद भारत में शक आते हैं और शकों ने यूनानियों से अधिक क्षेत्रों पर शासन किया।
बैक्ट्रियाई यूनानी शासकों ने या हिंद यूनानी शासकों ने भारत के जितने हिस्सों पर राज किया था उससे कहीं अधिक हिस्सों पर शकों ने राज किया था और शकों की पांच शाखाएं थी। शक जो थे अन्य कबीलों, अन्य जनजातियों, कई समूहों में बटे हुए थे और उनकी पांच शाखाएं इतिहास में मिलती है। पहली शाखा जो थी वो अफगानिस्तान में थी, ये वाले एरिया में पहली शाखा जो थी वह अफगानिस्तान में थी। और दूसरी शाखा की बात करें तो यह पाकिस्तान में, उस समय पाकिस्तान भी भारत के क्षेत्र में ही सम्मिलित था, तो भारत के पंजाब वाले एरिया में जिसकी राजधानी तक्षशिला थी उस वाले एरिया में जो था वह दूसरी शाखा थी। और तीसरी शाखा की बात की जाए तो मथुरा में बसी थी, जो लगभग 200 वर्षों तक यह वंश जो होता है, यह शाखा जो होता है राज करता है। और इन दोनों शाखाओं को, पहली शाखा जो अफगानिस्तान में चली जाती है और बाकी जो चार शाखाएं बच जाती है पांच में, वह भारत पर शासन करती है। और इन चार शाखाओं में दूसरा और तीसरा शाखा जो होता है वह उत्तरी क्षत्रप, इसके अंतर्गत जो शासक होते हैं वे उत्तरी क्षत्रप कहलाते हैं। और नीचे की जो चौथी और पांचवी शाखा होती है उसे पश्चिमी क्षत्रप कहा जाता है। क्षत्रप इसलिए कहा जाता है कि शकों के शासकों, शासक जो थे अपने को क्षत्रप कहते थे, इसीलिए दूसरी और तीसरी शाखा जो थी वह उत्तर में थी, तक्षशिला और मथुरा <coughs> भारत के उत्तर में पड़ता है। तो यह जो होता है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये तक्षशिला, यहाँ पे तक्षशिला हो गया, तक्षशिला मैंने नहीं लिखा है, <coughs> यहाँ पे तक्षशिला हो गया, तक्षशिला, और ये मथुरा, ये वाले जो है ये उत्तरी क्षत्रप कहलाते हैं। तक्षशिला और मथुरा जो होते हैं शकों के उत्तरी क्षत्रप कहलाते हैं, जबकि दो अन्य दो जो थे, एक उज्जैन और नासिक वाला, पश्चिमी और पश्चिमी और दक्षिणी वाला, ये जो थे ये पश्चिमी क्षत्रप या दक्षिणी क्षत्रप कहलाते थे। तो दूसरी क्षत्रप जो है वो पाकिस्तान के तक्षशिला वाले इस वाले एरिया में रहती थी, और तीसरी शाखा मथुरा में बसती है यहाँ वाले एरिया में। और यह जो होता है 200 वर्षों तक यह शाखा जो होता है वह भारत में राज करती है। और चौथी शाखा पश्चिमी भारत में थी, इसने ईसा की चौथी सदी तक शासन करता है, अर्थात 400 वर्षों तक का शासन जो होता है चौथी शाखा पश्चिमी भारत वाला शाखा जो होती है वे करती है। और पश्चिमी शाखा में जो जो चौथी शाखा है वह ये उज्जैन वाला एरिया है जो पश्चिम भारत में ये पड़ते हैं। और पांचवी शाखा जो होता है <coughs> वे दक्षिण भारत से सटे ऊपरी दक्कन में पाई जाती है। और यह जो होता है इसका ये नासिक वाले क्षेत्र में, नासिक वाले क्षेत्र में यह शाखा जो होती है वह बसती है। अगर शकों के प्रथम राज्य की बात की जाए तो यह सबसे पहले सिंधु वाले क्षेत्र में, तक्षशिला वाले क्षेत्र में बसते हैं। और मऊ जो था, मऊ कहीं कहीं कभी कभी इसे माउस भी कहा जाता है, यह उनका पहला शासक था। तो कभी एग्जाम में पूछ लिया जाए कि शकों का प्रथम क्षत्रप या प्रथम शासक कौन था तो उसे मऊ या माउस कहेंगे। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं कि शकों को भारत में विजय के क्रम में न तो शासकों का और न ही यहाँ की जनता का कभी भी प्रतिरोध झेलना पड़ा, बल्कि बड़ी ही आसानी से वे भारत के भारत के कई भागों पर अपना शासन स्थापित कर पाते हैं और एक बड़े साम्राज्य की स्थापना करते हैं जो बैक्टीरियाई शासकों से भी बड़ा होता है। और हमने देखा कि कैसे इनकी पांच शाखाएं जो थी वो भारतीय उपमहाद्वीप और भारत उपमहाद्वीप से ऊपर अफगानिस्तान वाले क्षेत्र में भी इनकी शाखा जो थी वे प्रसारित होती है। तो हमने देखा कि इसके शासक और यहाँ के जनता के द्वारा कोई भी प्रतिरोध शकों को द्वारा झेलना नहीं पड़ता है, परंतु सत्तावन से अंठावन ईसा पूर्व में उज्जैन का एक स्थानीय शासक होता है जिसने शकों को पराजित कर देता है तथा भारत से खदेड़ देता है। इस विजय के उपलक्ष्य में उसने संतावन या अंठावन ईसा पूर्व में एक संवत भी चलाता है जिसा, जिसका नाम विक्रम, विक्रम संवत होता है और यह इतिहास में विक्रम संवत के नाम से जाना जाता है। तो अगर बात करें उज्जैन के उस स्थानीय शासक की, उसका नाम जो भी हो, परंतु उसने इस विजय के बाद वह अपने आप को विक्रमादित्य पुकारता है और विक्रमादित्य की उपाधि से अपने आप को नवाजता है। और उसके बाद से विक्रमादित्य जो होती है, विक्रमादित्य जो होती है वह राजाओं के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण उपाधि बन जाती है और यह उपाधि इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भारतीय इतिहास में चौदह विक्रमादित्य जो होते हैं वे पाए जाते हैं। इनकी संख्या चौदह तक पहुंच जाती है। और सबसे विख्यात अगर विक्रमादित्य की बात की जाए तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के बारे में भी हम लोग आगे जानेंगे। और चौदह विक्रमादित्य जो होते हैं वे बनते हैं। और इस प्रकार कोई भी बड़ा शासक जो होता है वह किसी भी वंश का हो और उसने अगर कोई बड़ा विजय कर लिया है तो वह अपने आप को विक्रमादित्य की उपाधि से नवाज लेता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि विक्रमादित्य उपाधि जो होता है वह शकों के उपलक्ष्य में एक स्थानीय राजा ने ग्रहण किया था। तो यह घटना संतावन से अंठावन, अंठावन ईसा पूर्व की है, जो उज्जैन के एक स्थानीय शासक ने शकों को पराजित किया था और भारत से खदेड़ दिया था। इसके बाद से विक्रमादित्य जो होती है एक उपाधि बन जाती है और हमने यह जान लिया। इसके बाद अगर शकों के सबसे प्रतापी राजा की बात की जाए तो रुद्रदामन प्रथम जो था, जिसका काल जो है वह 130 से 150 ईस्वी तक का काल आता है, वह रुद्रदामन प्रथम जो था इस वंश का, इस शक वंश का सबसे प्रतापी राजा होता है। और रुद्रदामन प्रथम जो होता है वो काफी प्रसिद्ध है इतिहास में, हम देखेंगे, इसलिए कि इसका एक अभिलेख भी प्राप्त होता है जिसे junagadh abhilekh कहा जाता है। इसमें भी इस शासक को बड़ा ही अत्याचारी शासक बताया जाता है।
इसके अलावे इसने बहुत सारे विजय भी किया था, इसने कई सातवाहन शासकों को भी हराया हुआ था, ऐसा इतिहास में जिक्र मिलता है। रुद्रदामन जो है वह संस्कृत का बड़ा प्रेमी था, वह संस्कृत का बड़ा प्रेमी था। रुद्रदामन, रुद्रदामन जो होता है वह एक विदेशी राजवंश का शासक होता है, वह विदेशी होता है फिर भी वह संस्कृत से प्यार करता है। जबकि अगर हम संस्कृत के बारे में आज की बात करें तो संस्कृत जो होता है वह सारे हमारी सारी भाषाओं में एक उपेक्षित भाषा बनकर रह गई है और सिर्फ टेंथ क्लास तक या <coughs> टेंथ क्लास तक या किस गुने या फिर गुने चुने लोगों के द्वारा ही इस विषय को लिया जाता है या नहीं के बराबर लिया जाता है। अगर इस सरकारी स्कूलों में चले जाएं तो आपको पता चलेगा कि संस्कृत का एक भी टीचर जो होता है वो बहाल नहीं होता है, कोई इस सब्जेक्ट से पढ़ा लिखा आदमी ही नहीं मिलता है। तो इस प्रकार देखते हैं कि विदेशी होते हुए भी शक जो होता है, शक शासक रुद्रदमन जो था वह संस्कृत का बड़ा प्रेमी था और उसने सर्वप्रथम विशुद्ध संस्कृत भाषा में एक अभिलेख भी लिखवाया था जिसे जूनागढ़ अभिलेख के नाम से जाना जाता है और यह गिरनार पहाड़ी पर स्थित है। दामन के साथ एक और उपलब्धि जो होती है वह जुड़ जाती है। वह उपलब्धि यह है कि उसके समय में, उसके शासनकाल में काठियावाड़ का एक अर्धशुष्क सुदर्शन झील था जो मौर्यों के समय में इसे शुरू किया गया था। मौर्यों के समय में इस तालाब को, इस झील को शुरू किया गया था ताकि सिंचाई के कामों में आ सके और सिंचाई के कामों में आ सके। परंतु इस जूनागढ़ अभिलेख से, रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से इस बात की जानकारी मिलती है कि उसने सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार कराता है, मौर्यों द्वारा निर्मित होता है, परंतु उस समय जो थी यह किसी कारणवश जो होती है वह नष्ट हो जाती है या टूट फूट जाती है, तो उसका मरम्मत जो होता है वह यह कराता है। रुद्रदामन प्रथम जो होता है वह इस अर्धशुष्क सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार कराता है। तो यह भी कई बार एग्जामों में पूछ लिया जाता है। अगर हम जूनागढ़ अभिलेख की बात करें तो इसे गुजरात के जूनागढ़ जिला में स्थित है, गिरनार पहाड़ी पर स्थित है। हमने जाना इसमें सुदर्शन झील का जिक्र है और इस जूनागढ़ अभिलेख से मौर्य वंशों के बारे में भी जानकारी प्राप्त हो जाती है और सातवाहन वंश और शक वंश के बारे में भी जानकारी प्राप्त होती है। सुदर्शन झील की अगर बात करें तो सुदर्शन झील जो है तो चंद्रगुप्त मौर्य के समय में इस झील का निर्माण होता है और चंद्रगुप्त मौर्य का एक प्रांतीय गवर्नर होता है जो पुष्यगुप्त होता है, वह पुष्यगुप्त के द्वारा इस, इस सुदर्शन झील का निर्माण किया जाता है, परंतु वह उसे पूरा नहीं कर पाता है और आगे जाकर अशोक का एक प्रांतीय गवर्नर होता है तुषा, उसके समय में यह सुदर्शन झील जो होता है वह निर्माण होता है, निर्माण कार्य जो होता है वह पूरा किया जाता है और इसके बाद जो होता है वह कई बार इस झील का जीर्णोद्धार जो होता है वह अलग-अलग शासकों के द्वारा कराया जाता है। जैसे हमने रुद्रदामन प्रथम के बारे में भी देखा कि इसने जो है अपने काल में तबाह हो गए सुदर्शन झील का निर्माण, पुनर्निर्माण जो होता है वह यह कराता है। इस प्रकार हमने शकों को बहुत ही आसानी से और काफ़ी इजी वे में समझ लिया। हमने पहले क्या देखा कि ईरान को देखा, उसके बाद हिंद यूनानी जिसे ग्रीक यवन या बैक्ट्रियाई शासक भी कहा जाता है, इस वंश को भी देख लिया। उसके बाद इस पर शक आते हैं और शकों के बाद जो होते हैं पहलव आएंगे। तो इसके बाद हम नेक्स्ट वाले वीडियो में पहलव के बारे में जानेंगे और फिर पहलव के बाद कुषाण के बारे में भी हम लोग जानेंगे। और कुषाण जो होते हैं सबसे प्रमुख विदेशी राजवंश होते हैं और वह जो होता है वो हमारे लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग साबित होने वाला है। तो यह चार्ट मैंने जो क्रम पहले भी बताया था, ये फिर मैं आपको ध्यान में ध्यान में ला रहा हूं कि आपको लगे कि मैं एक क्रमवार विश्लेषण जो है वो पढ़ रहा हूं और आपके द्वारा और आप जो वीडियो देख रहे हैं उससे आपका एक गहरा लगाव जुड़ाव बना रहा है। तो इस प्रकार हम नेक्स्ट वीडियो में शकों के बाद का इतिहास जो होता है, अर्थात पहलव या जिसे पार्थियन इतिहास भी कहा जाता है, पार्थियन वंश के बारे में जानकारी ग्रहण करें हैं ग्रहण करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। धन्यवाद।